गोताखोरों द्वारा की गई कार्रवाई। एफ आर बी की मदद से पकड़ा गया युवकों को तालाब किनारे नहा रहे थे। गहरा गहराई अधिक होने के कारण इन्हें पनिशमेंट के तौर पर उठक बैठकें लगवाई गई।
लॉकडाउन के दौरान पुलिस के कई वीडियो सामने आए, जिसमें कहीं पुलिस का अमानवीय चेहरा दिखा तो कहीं मानवीय। लेकिन Bhopal का जो एक वीडियो VIRAL हो रहा है उसमें पुलिस का अमानवीय चेहरा सामने आया है। दरअसल पुलिस ने गोताखोरों के साथ मिलकर बड़े तालाब में नहा रहे बच्चों को पकड़कर न सिर्फ उनसे उठक बैठक लगवाई, बल्कि इसके बाद अर्धनग्न अवस्था में ही पुलिस ने जुलूस भी निकलवाया और वी I P road पर बच्चों से दौड़ भी लगवाई। इस पर भी पुलिस का दिल नहीं पसीजा तो बच्चों को दी इस सजा का वीडियो भी बनवा लिया गया।
गोताखोरों द्वारा की गई कार्रवाई। एफ आर बी की मदद से पकड़ा गया युवकों को तालाब किनारे नहा रहे थे। गहरा गहराई अधिक होने के कारण इन्हें पनिशमेंट के तौर पर उठक बैठकें लगवाई गई।
हालांकि अब पुलिस और गोताखोरों ने इस पूरे मामले पर चुप्पी साध ली है। वहीं मामले की जांच सी एस पी कोतवाली बिट्टू शर्मा को दे दी गई है। दरअसल दो दिन पहले रविवार को कुछ बच्चे वी I P road पर राजा भोज की मूर्ति के पास तालाब में नहा रहे थे। उस समय तलैया थाने के एस आई सुखवीर यादव ड्यूटी पर थे। नगर निगम के गोताखोर कुछ बच्चों को पकड़कर थाने के बाहर ले गए। इसी दौरान डायल सौ भी पहुंच गई। पुलिस को देखते ही बच्चे वहां से भागने लगे तो कुछ बच्चों को पकड़ने के बाद उनसे उठक बैठक भी लगवाई और उनका इसी हालत में जुलूस भी निकलवाया। वीडियो में बी एम सी का गोताखोर ये कहता सुनाई दे रहा है कि सबक सिखाने के लिए इन बच्चों को उठक बैठक के लिए मजबूर किया गया और उसके बाद ही इन्हें घर जाने दिया गया, क्योंकि बच्चों ने लॉकडाउन का उल्लंघन किया और यदि गहरे पानी में नहाने के दौरान कोई अनहोनी हो जाती तो इनके माता-पिता का क्या हाल होता।
एफ आर बी की मदद से पकड़ा गया युवकों को तालाब किनारे नहा रहे थे। गहरा गहराई अधिक होने के कारण इन्हें पनिशमेंट के तौर पर उठक बैठकें लगवाई गई।
Bureau report, news world India.